इस वीडियो इस स्पॉंसर्ड बाइ वीगार्ड अब जिसे हमा रेवडी पॉलिटिक्स बोलते हैं दुर्भाग जिसे रेवडी पॉलिटिक्स जो है वो भारतिय राजनीती का एक अवस्यंभावी हिस्सा बनते जा रहा है आपको ध्यान में होगा कि इस रेवडी पॉलिटिक्स की सुर्वात जो है वो पश्च दक्षिन में तमिल नाडू की राजनीती से सुरू हुआ था जब साड़ी बांटने का और टेलिवीजन देने का फिर ये लैप्टॉप देने तक बारी आई और अब जो है वो पैसे देने तक की बारी आ गई है और कमों में जैसे हम पुटबॉल खेलते हैं कोई एक पक्ष लंगी मारता है फॉल के लता है तो दूसरा फॉल के लिए भी फॉल खेलना जो है वह अज तन के साथ मन को जगाओ वी गाड वाटर हीटर्स के संग वी गाड मत मजबूरी बन जाती है आप उसे आप उसे नाकार नहीं सकते हैं और वही इस्तिति है भारतिय जनता पार्टी ने रेवडी कल्चर रेवडी कल्चर इसे कहका लेकिन साथ में भारतिय जनता पार्टी को भी उसी पीच पर उतरना पड़ा क्योंकि उसे सामने मजबूरी थी कि ये सब चीज़ें ऐसी हैं जो मद्दाताओं को जिसे हम कहते है rational choice making, वो rational choice making से किनारे भटका देता है और इन सब सीडियों के लिए वो एक अच्छे सरकार को भी गिरा डालती है, तो सभाविक है ऐसा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इन सब के बावजूद जो राजस्थान का जो चुनाव है, वो खास करके महत्पुर्ण इसलिए हो जा करते हैं, कि पर्सनाल्टी का कई बार संघरश होता है, कई बार जो हे वो हीतों का संघर शोता है, तो इस प्रकार का होता है, लेकिन जो कॉंग्रेश पार्टी के अंदर जो देखने को आ रहा है, कि जो एक बहुत बड़ा गुजर गूट बैंक था सचिन पाइलेट के साथ सचिन पाइलेक बेसक राहूल गांदी जी के दबाओं में प्रियंका गांदी जी के दबाओं में गहलाओ जी से हाथ मिला लें लेकिन जो community at such है वो कॉंग्रेस के साथ जाने के लिए तयार मुझे नहीं दिखती है ऐसा जो रिडिंग्स के आधार पर कह रहा हूँ ऐसा मैंने कोई जा करके किसी से पूछा है ऐसा नहीं है लेकिन जितने भी अख़बार हमने पढ़े हैं जितने भी रिपोर्टिंग्स और राजस्तान पत्रिकाव एगर सब को ले करके मैं यह कर सकता हूँ कि एक दोनों के बीच में जो टकराओ है वो बड़ी भारी महंगी पढ़ने वाली है मतलब कॉंग्रेस हार रही है आपके इसाथ से राजस्तान का चुना मुझे ऐसा लगता है कि भारतिय जनता पार्टी चाह करके भी राजस्तान नहीं हारने जा रही है वहाँ पर उसकी विजय हो रही है और जो दो जगह ऐसे हैं जहाँ पर 36 गड़ोर जो मद्यप्रदेश है इन दो जगहों पर भारतिय जनता पार्टी को काफी अच्छा टकर बिल रहा है मुझे लगता है कि ये दोनों जगह भारतिय जनता पार्टी के लिए काफी मसकत करने पड़ेंगे यदि कॉंग्रेस के जबड़े से जीत को कीच करके अपने पाले में लाना है तो बहुत बढ़िया ठीक है नहीं और देखिए आपने जो ये बाते कहीं ना कि राजस्थान में बीजेपी आगे है MP 36 गड़ में कॉंग्रेस आगे दिख रही है और BJP पीछे ये वो विशलेशन और असेस्मेंट है जो बहुत सारे लोग कह रहे हैं और आशुतोष भी लगबग इसी तरह की बात करते हैं और इसलिए आशुतोष मुस्कुरा भी रहे थे कि प्रोफेसर संगीत रागी ने आज बिलकुल उसी तरह का विशलेशन किया है जैसा आशुतोष शायद खुद करते हैं अभी आशुतोष थोड़ी देर में आ रहा हूँ संगीत रागी बहुत देर से बेताब है संगीत रागी जवाब देने के लिए और क्रिकेट से ही शुरू करिये संगीत रागी क्या जरूत थी पी-म को ये वीडियो रिकॉर्ड करके उसे जारी करनेगी अभी तक तो हम यहीं समझते थे कि ये अच्छे पत्रकार हैं मुझे नहीं जानकारी थी कि ये अच्चे इतने क्रिकेट के जानकार भी है रे हिंदोस्तान में तो हर कोई क्रिकेट एक्सपर्ट है हाँ देखे भारतिय जंता पाटी के लिए मैं कह रख सकता हूँ कि एक factor होता है hygiene factor जैसे यदि air conditioner नहीं हो तो हो सकता है कि पसीने में आपको पढ़ने के लिए उतने उत्साह नहीं रहे लेकिन hygiene factor यदि आपको air conditioner लगा दें तो आप पढ़ने के लिए बहुत उत्साहित हो जाए कोई आवश्चक नहीं है तो भारतिय जनता पार्टी जिसे ये आसुतोस कह रहे हैं कि पीच पर खेल रही है वो पीच पर खेल मैंने आपसे सुरू में कहा था चुकि जिस कारण से Congress Party को lead मिल सकती है Congress Party कोई नीतियों के आधार पर भारतिय जनता पार्टी को challenge नहीं कर रहे है कोई एक बहतर policy decision लेकर के alternative politics और alternative governance देने की बात लेकर के नहीं आ रहे हैं आप देखिए Congress को हम old scheme pensum जो है वो दुबारा लाएंगे किस ले लाया आपने आपकी एक टार्गेट constituency कर रहे हैं जिस जिस चीज को Congress Party ने खुद निरस्त किया था old pension scheme को किसने धत्ता बताया था किसने खारिज किया था मनमोहन सिम की सरकार ने खारिज किया था राज्यों को कहा कि आपके burden बढ़ रहे हैं एक shaker पर burden बढ़ रहे हैं आप कंगाल हो जाएंगे इसको आप पड़ा दीजिए लेकिन जब होता क्या है कि जब आप जमीन पर गिर जाते हैं तो आपको लगता है कि उठने के लिए हमको किसी भी हाथ तक जाना चाहिए तो बर संगीत रागी बीजेपी भी तो वही घोशनाए कर रही है पैसा कहां से आएगा बताई आप कहरे रहे हैं अगर राजस्तान की आलत खराब है कहां से आएगा पैसा बीजेपी अगर लागू करेगी तो मैंने आपसे क्या कहा मानक मैंने यही कहा कि भारतिय जनता पार्टी को मजबूर होना पड़ रहा है हाइजिन उसको कंट्रोल करने के लिए इसी को हम हाइजिन फैक्टर कहते हैं यदि आप दात को ब्रस नहीं करेंगे तो आपको दात में किटानू हो जाएगा इसलिए आपक को ब्रस करना पड़ेगा साफ रखने के लिए क्योंकि यह इनको चेक्मेट करने के लिए यह जरूरी है कि पहले आप उस पीच पर उनको न्यूट्रलाइज किजिए न्यूट्रलाइज कैसे करेंगे जो वादे आप कॉंग्रेस कर रही हैं अगर वो कह रहे हैं कि वो दांत पूरे नहीं करेंगी अपने मुझे मुझे ऐसा लगता है ने मैं यह नहीं कह रहा हूँ जब एक बार आप कमिट करते हैं तो आप जंता के बीच में जाते हैं तो आपको करना ही पड़ता है कि मैं सिर्फ यह कह रहा हूँ कि रेवडी बाटने का कल्चर अब मेरे मित्र आसुतोस की पार्टी ने सुरू किया था अब इनको अब केजरिवाल जी ने धत्ता दे दिया तो हम क्या करें यह आज रहते तो कम से कम राज्य सभा के सांसत बने हुए रहते मेरे मित्र हम मुझे लगता है कि मेरे लिए टिप नि करना ठीक नहीं होगा लेकिन मुझे नहीं लगता है कि इस प्रकार की भासा जो है वो प्रधान मंतरी के लिए क्या जाना चाहिए मुझे रहां पर राजीव सुकला तो बैठे हुए थे नए किसने मना किया था लिए तो राहूल गांधी पर बिलकुल गांधी ने वुज नहीं किया तो सभावी कहे कि प्रदान मंत्री ने इस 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 इनिसियेटिव को लिया अब उसके लिए कोई अप भरंच की भासा का प्रियोग करें तो मुझे लगता है कि ऐसा राजनीती में नहीं हो वो बहतर ह This video is sponsored by V-Guard